हरेड सरकार ने कौशर रोजगार योजना के तहत 10,000 लोगों को इसराइल में भेजने का वियापन निकाला है सरकार के इस फैसले पर कंस्ट्रक्शन कर रहे युवा कुछ खासे कुछ नजर नहीं आ रहे हैं चंदन कुमार कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं जिनके उमर 32 वर्ष है चंदन कुरुक्षेतर के जांसारोर्स्थित शाम कालोनी में रहते हैं चंदन का कहना है कि वो दस्वी पास है और दो बार विदेश जाने की कोशिश कर चुका है लेकिन किनी कारणों से उसका वीजा नहीं मिल पाया सरकार के इसराइल भेजने के फैसले बर वो कहते हैं कि हमने इसी देश में जनम लिया है अगर सरकार हमें रोजगार देना चाहती है तो इसी देश में दे ना कि ऐसे देश में बेजे जहाँ पर जंग लगी हुई है दूसरे देश अपने लोकों को वहाँ से निकाल रहे हैं और हमारी सरकार हमें वहाँ बेजने की बात कह रही है सरकार कहती है कि हमारा देश अमीर बन गया है हमने रोजगार दिया है लेकिन बात रोजगार के लिए विदेश बेजने की बात कही जा रही है वहीं राजेश कुमार की उमर 28 वर्ष है उनके मदाबिक उन्होंने बारवी पास की है वो भी जांसारोड कुरुक्षेतर के रहने वाले हैं उनका भी कहना है कि वो ऐसी जगा कहीं नहीं जाएंगे जहां जंग लगी हो वो अपने परिवार को छोड़ कर ऐसी जगा क्यों ना जाएं अगर सरकार विदेश भेजना ही चाती है तो उसे उस देश भेजे जहां सब कुछ ठीक हो सर हमने दस भी तक पढ़ रखी है ऐसे जानों तो चाते हैं एक बार दो बार ट्राई भी करा हमने जाने का नहीं जा पाएंगे यहां क्या काम करते हैं तो सरकार विजराइल भेज रही है लोगों को दस अजार जो कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं तो उनको विजराइल भेजने की बात कह रही है तो सरकार के स्पैंसले को कैसे देखते हैं क्या आप जाना चाहेंगे जाना तो चाहते हैं लेकिन वहां पर ऐसा जो हो रहा है, जो यूद्ध का सिस्टम से छिड़ा हुआ है, अब वहां पर जाके ऐसे जरगां क्यूं भेज़े सर्कार फिर, भेज़े तो ऐसे जरगां भेज़े जहां पर मतलब से अच्छा भी हो अपना है, अब आपकी और सर कोई नहीं, तो ऐसे सर इड़कारों बोलती है कि वहाला डेस अमीर हो गया है फिर इसे जागा हुए न क्यों भीज दिना चाहिए है जो तो थो जह फे अपनी जारा चाहेंगे हम दो ऐसी जगह जाके क्या करेंगे जहा है शहें तो हम परोड के अपने सोड़ के तो ढूद' हुआ जघ्जरा कर लेगे अगर विदेश जाने की जी सबको इच्छा होती है, ऐसी जगे भेजे जहाना है, जहान पर युद्ध चल रहा है, वहां किसी की जान माल का कोई खतरा हमेसा बना रहा है.